So guys finally welcome back to CS Concepts Simplified So guys आज finally आप सभी का allotment आ जाएगा Allotment के बाद आपको दो option दिखते हैं एक होता है freeze, एक होता है betterment bracket not freeze अब ये दो option का मतलब क्या होता है पहले इस वीडियो में मैं आपको ये समझाऊँगा Plus किन students को आपको क्या-क्या चीज़े लेके जानी होती है College में report कब करना होता है कौन-कौन से documents लगने वाले सब चीज़ों के उपर हम इस वीडियो में discuss करेंगे तो ये वीडियो बहुत important वीडियो रहेगा तो please जरूर end तक देखना आप So guys finally आज रात को आप सभी का allotment आ जाएगा Allotment के बाद आपको screen के उपर दो option दिखेंगे एक option होगा freeze का एक option होगा betterment bracket not freeze का सबसे पहले अगर आपके दो में सबको एक ही option चूज़ करना है तो आपने मानलो freeze का option चूज़ किया Freeze का मतलब यह होता है आपको जो भी college में आपको जो भी branch मिलिये वो आप accept कर रहे हो और उसी college में जाके आपको final admission लेना है तो freeze में अगर आपने click किया तो फिर आपको next three days के अंदर college में report करना होगा college में report करने के बाद वहाँ पर जाके आपको first year की fee payment करनी है जो भी fee payment का mode होगा college की website पर आप check कर लेना उसके बाद आपको वहाँ पर जाके अपने original document submit करने है plus FC verified copy submit करने है अभी documents क्या क्या लगने वाले वो colleges की website पर clearly mentioned होता है तो जो भी college आपको आज alert होगा उसकी website पर जाके documents वो सब चीज़े check कर लेना ये कब करना जब आप freeze करोगे तब और freeze करने के बाद भी आपको thousand रुपीज का payment करना पड़ता है वो payment करने के बाद next three days में आपको college में report करना है document submit करने है ये चीज़ याद रखो तब freeze किया तब आपको ये process complete करने अगर आपने betterment bracket not freeze पे click किया तब फिर आपको report करने की कोई ज़रूरत नहीं है betterment not freeze पे अपने click किया thousand रुपीज का payment रहेगा thousand रुपीज का payment आपने confirm किया अभी ये thousand रुपीज के payment के बाद आपको बस wait करना है cap round 2 का just wait for the cap round 2 so guys यही एक step होता है thousand रुपीज का payment दोनों को करना है freeze करो या फिर betterment करो and guys my suggestion betterment पे ही जाना betterment is the most secured option आपकी seat आपके पास ही रहने वाली है जब तक आपको कोई उपर के choice allot ना हो तब फिर betterment में जाना cap round 2 का वापिस से option form बनाना और वो cap round 2 के option form में जो round 1 में allot हुआ तो automatically last choice बन के आ जाता है तो last choice में वो रहेगा उसके उपर आपको choices insert करते जानी है जो जो choice आपको उसके उपर आपको चाहिए वही choice आपको insert करते जानी है और betterment हुआ तो फिर वो college चला जाएगा नहीं हुआ तो वापिस से वो last वाला college आपको अलोट होके मिल जाएगा so betterment is the most secured option betterment के लिए जा सकते हो and guys और एक hint बताता हूँ अगर आपके पास अभी आपके bank account में fees ready नहीं हो चुप चप betterment पे क्लिक कर दो उपर बस आपके जो भी choice अलोट हुई है उसके उपर COEP डालके रख देना COEP computer science, VJTI computer science वो डालके रख देना आपको वापिस से उतना एक दो हफते का time मिल जाएगा अपनी fees submit करने का तो ये एक बहुत अच्छा hint है आप इसको use कर सकते हो अगर आपके अभास अभी bank account में पैसे नहीं होतो और अगर आपने freeze किया तो आपको fee payment करना कंपल सरी रहता है college में report करना कंपल सरी रहता है document submit करना कंपल सरी रहता है ये चीज़ याद रख दो hope so guys ये वीडियो आपको informative लगा होगा so guys वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाओ और चैनल को subscribe करके सरूर जाना बाके details, betterment और freeze के उपर flow चाट के तो हम explain करेंगे so just wait for our next वीडियो after allotment